दोस्तों प्रणाम। कभी-कभी छोटी-छोटी बीमारी हमको सताती है और हम इतने अधीर हो जाते हैं कि तुरंत किसी डॉक्टर के पास चले जाते हैं और अननेसेसरी हम एंटीबायोटिक या एंटी एलर्जी खाने के कारण अपना प्रतिरोधक तंत्र का नाश कर रहे हैं और उस बीमारी से हमसे निजात मिलती या नहीं मिलती ये नहीं कह सकते, लेकिन उसके साथ दूसरी बीमारियां हमको लग जाती हैं और हमारी इम्यूनिटी पावर डाउन होने लगती है, जिसके कारण और दूसरी बीमारियां हमको क्लिक करती हैं। आज मैं आपको कुछ बीमारियां ऐसी बता रहा हूं जिनको हम स्वतः ही अपने घर में आयुर्वेद द्वारा दूर कर सकते हैं। कभी-कभी खांसी के कारण हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। यदि किसी व्यक्ति को खांसी आ रही हो तो बिल्कुल परेशान ना हो, एक से दो काली मिर्च हम मुंह में डालकर वैसे ही चूसते रहें तो हमको बहुत लाभ मिलता है। यदि खांसी ज़्यादा हो रही हो तो काली मिर्च, अदरक का रस और शहद मिलाकर चाट लें। खासतौर से ये बच्चों में बहुत अच्छा लाभ देता है। हमारी कैसी भी खांसी हो वह दूर हो जाती है। यदि खांसी के कारण हमारे पेट में बहुत दर्द हो रहा हो, हम खांस खांस कर परेशान हो रहे हो, हमारी मसल्स खिंच रही हो, आप अपने घर में इस प्रयोग को करके देखें। आप गाय के दूध की रबड़ी खुद बना लें। अगर कोई डायबिटिक है तो उसमें मीठा ना डालें और यदि कोई डायबिटिक नहीं है तो मीठा डाल करके रबड़ी बनाकर उसमें काली, अ, छोटी इलायची के दाने हम डाल करके उसको खाएं तो खांसी हमारे शरीर से विदा लेने लगती है। इसी प्रकार कभी-कभी हमारा हाथ पैर या कहीं भी शरीर का कोई अंग जल जाता है, हम डॉक्टरी क्रीम देखते हैं, उसकी हमको कोई ज़रूरत नहीं है। आपके घर में सभी के मेथी दाना उपलब्ध है, हम उसको पीस करके उस स्थान पर लगाएं तो हमको बहुत लाभ मिलता है। तीसरा, कभी-कभी मुंह में छाले आ जाते हैं। मुंह में छाले आने पर बिल्कुल परेशान ना हो, जायफल को काट लें और आधा जायफल मुंह में रखकर चूसते रहें तो हमके मुंह के छाले से निजात मिलने लगती है। एक और बहुत अच्छा प्रयोग बता रहा हूं कि आपने देखा होगा कि केले के पेड़ पर उसके पत्तों पर सुबह ओस जमी होती है। हमारे मुंह में छाला हो गया हो, घाव हो गया हो, यदि हम उस जमी हुई ओस को लेकर के रुई से उस स्थान पर लगाएं तो मुंह के छाले में हमको बहुत लाभ मिलता है। और कभी-कभी मुंह का छाला बहुत गर्म चीज खाने से हो जाता है, उसके लिए भी बिल्कुल परेशान ना हो, नारियल पानी का सेवन करें तो बहुत लाभ मिलता है। यदि कब्ज के कारण मुंह में छाला आ रहा हो तो रात्रि में एक से दो चम्मच हम त्रिफला या इसबगोल की भूसी दूध से या पानी के साथ सेवन करें तो पेट तो साफ होगा ही होगा, हमको मुंह के छाले से भी निजात मिल जाती है। साथ ही साथ आपने देखा होगा बहुत से घरों में धूम्रपान लोग बहुत ज़्यादा करते हैं।
उनके घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और धूम्रपान के कारण हमारी दांत, हमारी जाड़ और हमारा मुंह खराब होता है, मुंह से बदबू बहुत आती है और धीरे धीरे आप देखेंगे कि लंग्स में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा धूम्रपान करता हो उसके घर वाले यदि ऐसे लोग सौंफ को गाय के घी में भून लें और भून करके उसको रख लें, हम उस सौंफ को चबा चबा कर खाते रहें तो धीरे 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 आप देखेंगे कि हमारी धूम्रपान की जो तलब है खत्म होने लगती है। दूसरा प्रयोग, किसी भी प्रकार का नशा हो, धूम्रपान का हो, अफीम का हो, शराब का हो या किसी और प्रकार का हो, अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके उसमें नींबू डाल लें और तीन दिन तक हम नींबू डालते रहें। जब वह सैचुरेटेड हो जाए तो और नींबू का रस डाल लें। तीन दिन के बाद उस अदरक को हम सुखा लें और सुखाने के बाद एक छोटे छोटे टुकड़े करके हम उस व्यक्ति से कहें कि एक टुकड़ा आप चूस लो, एक से दो टुकड़े चूसते रहें। तो उस टुकड़े को चूसने से धीरे धीरे हमारी जो नशे की तलब है उससे हमको बहुत शांति मिलती है। आपने देखा होगा कि कभी-कभी जब जलवायु का परिवर्तन होता है, गर्मी से सर्दी आती है या सर्दी से गर्मी आती है, बहुत ज़्यादा छींक आती है, खांसी जुकाम बुखार इत्यादि होने लगता है। काली मिर्च, एक से दो काली मिर्च हम मुंह में डालकर वैसे ही चूसते रहें तो हमको एलर्जी से नुक-, जो नुकसान हो रहा हो या बहुत दिक्कत हो रही हो उसमें बहुत लाभ मिलता है। आपने देखा होगा कभी-कभी हमारे गले में बहुत खराश हो जाती है, टॉन्सिल की स्थिति बन जाती है। ऐसी व्यक्ति एक से दो काली मिर्च मुंह में डालकर चूसते रहें तो उनको बहुत लाभ मिलता है। आपने देखा होगा कि कुछ लोग शैया मूत्र यानी कि बिस्तर पर पेशाब कर देते हैं। ऐसे व्यक्ति रात्रि में एक ग्राम अजवाइन को खूब अच्छी तरह चबा लें और चबा करके ऊपर से पानी का सेवन करें। उनका पाचन तंत्र तो मजबूत होता ही है, साथ ही साथ जो लोग शैया मूत्र यानी कि पेशाब उनका बिस्तर में निकल जाता है, कुछ बच्चों को अक्सर ये शिकायत होती है बेड वेटिंग की, उनके लिए यह चमत्कार से कम नहीं है। ऐसे व्यक्तियों को यह प्रयोग जरूर करना चाहिए। आपने देखा होगा कभी-कभी हम बहुत ज़्यादा खा लेते हैं या किसी और कारण से हमारे पेट में अफारा आ जाता है, बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स खा लें या बहुत तला हुआ खा लें तो हमारे पेट में अफारा आ जाता है। अफारा आने पर एक चम्मच अजवाइन लेकर उसको थोड़ा सा भून लें और भूनने के बाद उसमें थोड़ा सा हींग और थोड़ा काला नमक मिलाकर गुनगुने पानी के साथ सेवन करें तो हमारे शरीर से गैस एकदम विदा लेती है, वायु गोला दूर होता है, बदहजमी दूर होती है, पेट का दर्द हो रहा हो तो वह भी दूर होने लगता है। ऐसे लोगों के लिए यह किसी चमत्कार से कम नहीं है। कभी-कभी लीवर फैटी होने के कारण ये दिक्कत आ जाती है, उनको भी यह प्रयोग बहुत अच्छा लाभ देता है। आपने देखा होगा कभी-कभी हम चलते-चलते हमारा पैर मुड़ जाए, हमारे पैर में मोच आ जाए तो हम चलने से भी अपने आप को लाचार महसूस करते हैं। ऐसे लोग यदि सरसों का तेल पैर पर मल लें, गर्म पानी बाल्टी में डाल लें और उसमें सेंधा नमक डाल लें, जितना गर्म हम टॉलरेट कर सकें उतने गर्म पानी में रख करके हम अपने पैर रख लें, तो आप देखेंगे एक दिन के अंदर ही जो मोच का दर्द है हमको बहुत लाभ मिलता है। कभी-कभी बुखार बहुत पुराना हो जाता है और किसी भी दवाई से हमको लाभ नहीं मिलता। ऐसे लोग जो पुराना बुखार पड़ जाए, किसी दवाई से उनको आराम ना मिल रहा हो तो सब दवाइयाँ बिल्कुल बंद कर दें और उसके बाद जीरा और गुड़ इसका सेवन करें तो हमारी शरीर की इम्यूनिटी पावर बढ़ती है और बुखार शरीर से विदा लेने लगता है। बुखार खांसी जुकाम के लिए कहावत भी है, ज्वर जुकाम और पाँव ना, इनका एक उपाय, लंघन दीजिए तान कर कभी ना वापस आए। तो हमको तीन दिन के लिए पूर्ण रूपेण उपवास करना चाहिए और उपवास के बाद हम जीरा और गुड़ का सेवन करें तो हमारे शरीर से खांसी जुकाम बुखार हर प्रकार के ये विदा लेते हैं और हमारा शरीर निरोग बनता है। जो व्यक्ति या जो बच्चे हकलाकर या तुतलाकर बोलते हो, ऐसे व्यक्ति यदि दालचीनी का टुकड़ा ले लें और मुंह में रखकर चूसते रहें या उसको चबाते रहें और इतना चबाएं इतना चबाएं कि चबाते चबाते बिल्कुल मैदा बन जाए और उसको इसके बाद मुंह में रख करके चूसते रहें। आप देखेंगे कि हकलाहट में और तुतलाहट में उनको बहुत लाभ मिलता है। ये दिक्कतें उनके शरीर से विदा होने लगती है। कभी-कभी पेशाब में किसी भी कारण से बहुत जलन हो जाती है और इसको कहते हैं यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि यूटीआई। जब पेशाब निकलता है तो शरीर में बहुत पीड़ा होती है, जलन होती है, बुखार आने लगता है, झुरझुरी चढ़ने लगती है। ऐसे लोग छोटी इलायची का चूर्ण कर लें, एक से दो छोटी इलायची का चूर्ण गुनगुने पानी के साथ सेवन करें तो पेशाब खुल के आता है। एक ऐसा चमत्कारिक प्रयोग बता रहा हूं जिसका मैंने सैकड़ों लोगों पर प्रयोग कराया, जो किसी भी एंटीबायोटिक दवाई से ठीक नहीं हो रहा था या उनको लाभ नहीं मिल रहा था, उनका यूटीआई बार-बार क्लिक करता था।
ऐसे लोग एक से दो बूंद बताशे के अंदर चंदन का तेल, शर्त यह है कि चंदन का तेल प्योर होना चाहिए, रखकर उसको चबाकर खा लें तो उनको पेशाब की जो समस्या है उनसे निजात मिल जाती है। साथ ही साथ आपने देखा होगा कभी-कभी अर्टिकेरिया यानी कि पित्त उछलना, इसकी समस्या बहुत ज़्यादा सताती है। ऐसे लोग हींग में घी मिलाकर पेस्ट बनाकर अपने शरीर पे मलें तो जो अर्टिकेरिया छपाकी की समस्या हो उससे उनको निजात मिल जाती है। कई बार बहुत ज़्यादा दर्द होता है हमारे शरीर में और जॉइंट्स में, हम चलने फिरने से अपने आप को लाचार महसूस करते हैं। अदरक को कूट लें, उसके रस से यदि हम मालिश करें तो हमको एक दो दिन में ही थोड़ा लाभ मिलने लगता है। ऐसे लोगों को अदरक का रस ज़्यादा सेवन करना चाहिए। और कभी-कभी हमको हिचकी लग जाती है, हिचकी लगने के कारण हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, पेट में दर्द हो जाता है, खाने पीने से अपने आप को लाचार महसूस करते हैं। आपके घर में यदि मोर का पंख हो तो आप उसका ऊपर का हिस्सा काट लें, जो अंदर का नीले रंग का हिस्सा है, नीला और हरा, उसको जला लें। जलाने के बाद उसकी राख हम शहद के साथ चाट लें तो एक ही प्रयोग से हमको बहुत लाभ मिलता है। दूसरा, यदि हम नींबू को डायरेक्ट मुंह में डाल करके चूसते रहें तब भी हमको हिचकी रोग से छुट्टी मिलती है। और यदि कोई व्यक्ति डायबिटिक नहीं है तो एक चम्मच चीनी मुंह में डाल करके वैसे ही चूसता रहे। यदि वह डायबिटिक है तो अदरक का टुकड़ा मुंह में डालकर चूसता रहे तो उसको हिचकी से विदा मिलने लगती है। और एक प्रयोग यानी कि बड़े वाली इलायची, हम बड़े वाली काली इलायची के दाने कूट करके मुंह में डाल करके वैसे ही चूसते रहे तो हमको हिचकी से भी बहुत लाभ मिलता है। साथ ही साथ कभी-कभी हमको निमोनिया की शिकायत हो जाती है, पसली बहुत चलती है, छाती में बलगम बहुत जम जाता है। ऐसे बच्चे या ऐसे लोगों के लिए आप हींग घोल करके पिला दें या थोड़ा सा टुकड़ा हींग का लें, उसको चूसते रहें, ऊपर से गुनगुना पानी पी लें तो हमारा कफ बाहर निकलता है, निमोनिया से हमको छुट्टी मिल जाती है। कभी-कभी कब्ज बहुत हो जाती है और कब्ज में हम लैक्सेटिव दवाई लंबे समय लेते रहें तो हमारा बाउल मूवमेंट डिस्टर्ब होता है, हमारी आंतें कमज़ोर होने लगती हैं। ऐसे लोगों को रात्रि में एक चम्मच हरड़ का चूर्ण या त्रिफले का चूर्ण नियमित रूप से सेवन करें तो हमारी आंतों को कोई नुकसान नहीं पहुंचता। जिन व्यक्तियों की आंतें बिल्कुल सूख गई हों, हरड़ का चूर्ण यदि वे लोग अरंडी के तेल में भून लें और भूनने के बाद उसको रख लें। एक चम्मच रात्रि में दूध के साथ लेंगे, सुबह उनके पेट से आंतों से खुश्की दूर होगी और मल पास आउट होने लगता है। आपने देखा होगा बहुत से बच्चे या बहुत से लोगों की इच्छा होती है मिट्टी खाने की, या वो मिट्टी खाते भी हैं। इसके तीन कारण हैं, कैल्शियम की कमी, आयरन की कमी या पेट में कीड़े। ऐसे लोगों को अजवाइन का चूर्ण रात्रि में एक चम्मच गुनगुने पानी के साथ सेवन करते रहें तो उनकी यह इच्छा धीरे-धीरे समाप्त होने लगती है। मौसम परिवर्तन पर खास तौर से अक्टूबर नवंबर में और फरवरी मार्च में एक बीमारी आती है खसरा, जिसको छोटी माता भी कहते हैं, मिजल्स कहते हैं। और खसरा में एक चौथाई लौंग, एक चम्मच लौंग का चूर्ण कर लें और उसको एक चौथाई वन फोर्थ भाग ले लें और उसको शहद से मिला करके हम सेवन करें तो खसरे की आशंका दूर होती है। यदि खसरा निकल भी रहा हो उसमें बहुत लाभ मिलता है। आपने देखा होगा कभी-कभी बहुत चक्कर आते हैं और चक्कर के कारण आदमी बहुत परेशान होता है, उठने बैठने में, चलने में अपने आप को अक्षम महसूस करता है। ऐसे व्यक्ति यदि चीनी और सौंफ चबा चबा कर खाते रहे तो उनको चक्कर नहीं आते। कभी-कभी बहुत ज़्यादा दस्त लग जाते हैं, लूज मोशन किसी भी कारण से लग जाए, ऐसे लोग सौंठ पीस कर पानी के साथ सेवन करें तो उनको बहुत लाभ मिलता है। एक व्यक्ति चाइना गया था और उसने मुझे वहाँ फ़ोन किया कि मेरे को बहुत ज़्यादा लूज मोशन लग रहे हैं, यहाँ कोई दवाई उपलब्ध नहीं है और मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं अब दवाई में पैसे खर्च कर सकूँ। तो मैंने उनसे कहा कि आपके पास जो भी दवाई थी, तो उनके पास कोई दवाई आयुर्वेदिक उपलब्ध नहीं थी, होटल में रुके थे। मैंने उनसे कहा कि आप एक चम्मच चाय की पत्ती पानी के साथ निगल लें। उन्होंने ऐसे ही किया और अगले दिन उनका फ़ोन आया कि मुझे एक बार के प्रयोग से बहुत लाभ मिला। जिन व्यक्तियों को बहुत ज़्यादा लूज मोशन आते हों तो यदि एक चम्मच चाय की पत्ती लें तो उसमें भी उनको बहुत लाभ मिलता है। दोस्तों, हम आपको नित नई जानकारियाँ देते ही रहते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारा YouTube channel Adarsh Ayurvedic जरूर सब्सक्राइब करें और उसका बेल आइकन जरूर प्रेस कराएं। साथ ही साथ दूसरे social media platform Facebook page, Twitter, Linkedin और Instagram Adarsh Ayurvedic pharmacy के नाम से हैं, आप उनको भी जरूर फॉलो करें और करवाएं। धन्यवाद।